Hello students, welcome to upciss। Tally series का लेक्चर नंबर 58 है और आज हम इस वीडियो में अक्टूबर से कंटिन्यू करेंगे। पिछले वीडियो में हमने सितंबर तक की सारी एंट्री कंप्लीट कर ली थी और अभी हमारा जो है अक्टूबर मंथ स्टार्ट होगा। तो अक्टूबर में यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, कंपनी रिसीव अ स्टेटमेंट। ठीक है, कंपनी ने एक स्टेटमेंट रिसीव किया है, जॉब वर्क का है, और कितने का स्टेटमेंट रिसीव हुआ है, बयालीस हज़ार रुपये का। किससे? शर्मा जॉब वर्कर से। ठीक है, कुल मिला के कंपनी को स्टेटमेंट मिला है बयालीस हज़ार पाँच सौ का, जो शर्मा जॉब वर्कर जो है उन्होंने भेजा है। उन्होंने कहा है कि हमें पेमेंट कीजिए। ठीक है, अब ये क्या है, मतलब शर्मा जॉब वर्कर कौन है? तो देखिए, आपको याद होगा कि जब manufacturing हम कर रहे थे, अभी तक जो हमने manufacturing की है, कंप्यूटर की असेंबलिंग की थी, तो वहाँ पर आपको याद होगा वेजेस लगती थी हर क्वेश्चन में, किसी में बीस हज़ार, किसी में पंद्रह हज़ार, दस हज़ार, ठीक है, जैसे जैसे कंप्यूटर मैन्युफैक्चर होते थे, और ओवरहेड लगता था। ठीक है, तो ओवरहेड तो अलग चीज़ हो गई। ठीक है, ओवरहेड के अंतर्गत देखिए वो चार्जेस आते हैं जो ओवरहेड में आपका आ जाता है स्क्रू, ठीक है, और पैकिंग मटेरियल, ये चार्ज जो होते हैं वो ओवरहेड वाले होते हैं। लेकिन यहाँ पर शर्मा जॉब वर्कर का जो था वो वेजेस था, वेजेस नाम का एक ग्रुप बनाया था, लेजर बनाया था, आपको याद होगा, तो वही है शर्मा जॉब वर्कर। तो अभी तक का इनका टोटल अमाउंट देखिए यहाँ पर नोट में नीचे बताया गया, टोटल जो अमाउंट इनका हो चुका है अस्सी हज़ार रुपये हो चुका है। अभी तक इन्होंने जो असेंबलिंग की है कंप्यूटरों की, वो टोटल अमाउंट वेजेस का इनका अस्सी हज़ार हो गया है, जिसमें से ये जो है चालीस हज़ार रुपये पे कर रहे हैं। ठीक है, वेजेस कितना पे कर रहे हैं, चालीस हज़ार, जिस पर GST भी लगेगा फाइव परसेंट का टू थाउजेंड। ठीक है, तो वो तो GST लगेगा, लेकिन पे कितना कर रहे हैं, चालीस हज़ार, मतलब आधा पेमेंट कर रहे हैं, आधा आगे जाके पेमेंट कर देंगे। समझ गए होंगे I think. Simple C entry है, हमें यहाँ पर क्या करना है, शर्मा जॉब वर्कर का जो है लेजर बना के इन्हें पेमेंट करना है। ठीक है, लेकिन यहाँ पर स्टेटमेंट रिसीव हुआ है, अभी पेमेंट एक्चुअली में नहीं हुआ है। ठीक है, इसलिए यहाँ पर देखिए कैश और बैंक जो है वो नहीं बताया गया। स्टेटमेंट रिसीव हुआ है मतलब हमें क्या करना होगा, एक एंट्री पास करनी होगी स्टेटमेंट की। ठीक है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर सन्ड्री क्रेडिटर के अंतर्गत एंट्री पास कर देंगे। सन्ड्री क्रेडिटर में क्यों पास करेंगे, इसको भी आप समझिए। देखिए यहाँ पर ये क्या हुई, सर्विस। ठीक है, ये क्या प्रोवाइड हो रही है, सर्विस, मतलब कंपनी, यानी कंपनी ने क्या किया है, शर्मा जॉब से सर्विस ली है, शर्मा जॉब ने सर्विस प्रोवाइड की है, सिंपल। तो अगर हम किसी से उधार लेते हैं, हमने एक्चुअली में यहाँ पर शर्मा जॉब वर्कर से उधार ही तो लिया है, सर्विस उधार ली है, कितने की, अस्सी हज़ार की। ठीक है, तो वो सन्ड्री क्रेडिटर होंगे ना, Sharma job worker sundry creditor होंगे, क्योंकि हमने उनसे उधार सर्विस ली है, सिंपल से क्वेश्चन है। ठीक है, तो यहाँ पर इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, तो देखते हैं यहाँ पर नीचे देखिए क्या क्या बताया गया है। शर्मा जॉब वर्कर का लेजर एक बनाना है, अंडर जाएंगे सन्ड्री क्रेडिटर के। ठीक है, और बाकी की जो डिटेल है यहाँ पर आप उनकी फिल कर सकते हैं, बाकी यहाँ पर कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, नॉर्मल सा लेजर बनाना है हमें। फिर हमें क्या करना है, यहाँ पर वेजेस वाला जो लेजर था उसे अल्टर करना होगा। ठीक है, और अल्टर करने के बाद देखिए जब हमने डायरेक्ट एक्सपेंसेस के अंतर्गत वेजेस नाम का लेजर पहले बनाया था तो नॉर्मल लेजर बना दिया था हमने, वहाँ पर GST वगैरह ऑन ऑफ नहीं किया था। लेकिन अभी हमें क्या करना है कि वहाँ पर जो है अल्टर करना है, एडिट करना है, और उसमें हमें फाइव परसेंट की जो है GST सेट कर देनी है, क्योंकि जो सर्विस है यहाँ पर उन पर जो है पाँच परसेंट का GST लग रहा है, ठीक है। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं GST फाइव परसेंट, ठीक है। तो वही चीज़ हमें दो चीज़ें यहाँ पर करनी है और हमें क्या करना है, परचेज वाउचर पे एंट्री पास करनी है। परचेज वाउचर पर एंट्री क्यों पास करनी है इसको भी समझिए। हमने मतलब अभी तक हमने इनका स्टेटमेंट कोई एंट्री पास तो की नहीं थी। हम जब manufacturing कर रहे थे तो manufacturing करते समय बता देते थे कि वेजेस इतना लगा और ओवरहेड इतना लगा, तो वो एंट्री कहाँ पास हो रही थी, क्योंकि वो ट्रांजेक्शन ये जो हमने पास किया अभी तक मतलब manufacturing के दौरान जो हमने वेजेस और ओवरहेड लगाया था वो एंट्री नहीं थी, वो सिर्फ एक स्टेटमेंट हमने पास किया था, ठीक है, वो एक्चुअली में ट्रांजैक्शन नहीं हुआ था। तो अभी यहाँ पर हमें ट्रांजैक्शन करना है तो हम परचेज वाउचर पर करेंगे। हमने परचेज किया है, क्या परचेज किया, सर्विस परचेज की है। कौन सी सर्विस, वेजेस, CGST, SGST, और ये उधार है, इसलिए जॉब वर्कर जो शर्मा जॉब वर्कर हैं ये पार्टी नेम में होंगे और ये सन्ड्री क्रेडिटर होंगे। सिंपल सा क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा यहाँ पर आपको समझना है, ठीक है। और यहाँ पर टाइप ऑफ सप्लाई क्या होगा, टाइप ऑफ सप्लाई यहाँ पर देखिए आपका होगा, ऊपर जब बढ़ेंगे देखिए यहाँ पर जब हम वेजेस वाला जब लेजर अल्टर करेंगे तो यहाँ पर हमें टाइप ऑफ सप्लाई में बता देना है कि हमने सर्विस खरीदी है। समझ गए होंगे आई थिंक, कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं है। चलिए इस क्वेश्चन को जो है हम प्रैक्टिकली करते हैं। तो हमें क्या करना है, दो लेजर बनाने हैं, मतलब एक लेजर बनाना है और एक लेजर को अल्टर करना है और परचेज वाउचर पर एंट्री कर देनी है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर हम चलते हैं अकाउंटिंग वाउचर में, डेट सबसे पहले बदलते हैं एक अक्टूबर और फिर उसके बाद यहाँ पर एंट्री करते हैं। तो यहाँ पर परचेज वाउचर लगेगा, पार्टी नेम में यहाँ पर आपके होंगे शर्मा जॉब वर्कर, तो लेजर बना लेते हैं शर्मा का, शर्मा जॉब वर्कर, ठीक है। अंडर ये किसके जाएंगे, अंडर जाएंगे सन्ड्री क्रेडिटर के, क्योंकि इनसे सर्विस हम उधार ले रहे हैं, हालांकि ले नहीं रहे हैं, ले चुके हैं, समझ गए ना, लेकिन कुल मिलाकर एंट्री सन्ड्री क्रेडिटर पे ही जाएगी और फाइनली इसे जो है हम एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। ठीक है, तो यहाँ पर हमने शर्मा जॉब वर्कर का जो है लेजर बना दिया है, ठीक है। अब एंटर करेंगे, अब यहाँ पर इसे हम कंट्रोल ऐसे कर लेते हैं एक्सेप्ट। अब यहाँ पर हमें एक चीज़ और करनी है, वो क्या करनी है, हम पहले भी कर सकते थे, हमें ये एंट्री जो है वो यहाँ पर अकाउंटिंग इनवाइस पर पास करनी है, समझ गए ना। ये इन्वेंट्री वाली तो एंट्री है नहीं, यहाँ पर हम कुछ माल तो खरीद नहीं रहे, ठीक है। तो ये क्या करना होगा, यहाँ पर हमें अकाउंटिंग इनवाइस सेट करना होगा और ये एंट्री हमारी जाएगी अकाउंटिंग इनवाइस पे, जिसमें पर्टिकुलर और ये अमाउंट इस तरह से आपको दिखाएगा, ठीक है। इसके बारे में हम पहले भी बता चुके हैं, आइटम इनवाइस पर जब हम माल खरीदते हैं तो वो आइटम इनवाइस पर एंट्री जाती है, जिसमें क्वान्टिटी रेट ये सारी चीज़ें आती हैं, और अकाउंटिंग इनवाइस पर एंट्री हम सर्विस वाली करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अब होगा आपका पार्टी नेम में शर्मा जॉब वर्कर और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे और यहाँ पर पर्टिकुलर्स में आपका हो जाएगा वेजेस, ठीक है, जिसका लेजर पहले से बन चुका है। और यहाँ पर हम एंट्री पास करेंगे चालीस हज़ार की, क्योंकि हम चालीस हज़ार रुपये जो है इनको पे कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं शर्मा जॉब वर्कर का लेजर तो बना है, लेकिन यहाँ पर देखिए इनका कोई अमाउंट दिखा रहा है नहीं दिखा रहा। आपको पता होगा कि जब भी हम यहाँ पर डेबिट या क्रेडिट में या पर्टिकुलर में कोई भी लेजर का नाम डालते हैं तो उसका जो बैलेंस होता है ऑलरेडी बचा हुआ वो यहाँ पर दिखाने लगता है, डेबिट में इतना है या क्रेडिट में इतना, लेकिन यहाँ नहीं दिखा रहा। क्यों? क्योंकि ये एंट्री नहीं पास हुई, ठीक है, वो तो स्टेटमेंट में केवल हमने वहाँ पर चढ़ाया था। एक काम यहाँ पर हमें और करना है, हमने बताया ना यहाँ पर क्वेश्चन में बताया गया वेजेस वाले लेजर को अल्टर करना है और यहाँ पर GST जो है ये ऑन करनी होगी, ठीक है। तो यहाँ पर हम GST करेंगे applicable, set alter GST detail करेंगे यस, और यहाँ पर आपका ये रहेगा परचेज टैक्सेबल, ठीक है। नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन यहाँ पर हमें बताना होगा परचेज टैक्सेबल, तो इसमें हम सर्च कर लेते हैं परचेज टैक्सेबल, ये लास्ट में आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर ये परचेज टैक्सेबल होगा और यहाँ पर हम सेट करेंगे रेट, ठीक है, तो फाइव परसेंट है तो यहाँ पर फाइव डालेंगे और एंटर करके इसे हम जो है एक्सेप्ट कर लेंगे। यहाँ पर हम बताएंगे टाइप ऑफ सप्लाई जो है वो क्या है, सर्विसेज है, और फाइनली इसे जो है हम एक्सेप्ट कर लेंगे। ये हो गया। अब यहाँ पर हम डालेंगे चालीस हज़ार रुपये, तो ये आपका चालीस हज़ार हो गया। एंटर करेंगे और यहाँ पर टैक्स क्लासिफिकेशन डिटेल को हम एंटर कर देंगे, नॉट अप्लीकेबल रखेंगे क्योंकि परचेज टैक्सेबल हमने ऑलरेडी बता दिया है, ठीक है। एंटर कर देंगे सिंपली और यहाँ पर आपका लगेगा सी जी एस टी और अमाउंट यहाँ पर देखिए ऑटोमेटिक आ गया एक हज़ार रुपये और फिर उसके बाद एस जी एस टी और ये भी आपका अमाउंट जो है वो आ गया, ठीक है। तो फाइनली इसे जो है हम एक्सेप्ट कर लेंगे। सिंपल सी एंट्री थी, बस यहाँ पर हमने क्या किया, थोड़ा सा मतलब समझना है आपको। शर्मा जॉब वर्कर से सर्विस तो हम पहले ही ले चुके हैं, लेकिन एंट्री हम बाद में कर रहे हैं कि हमने शर्मा जॉब वर्कर से सर्विस उधार ली है। आई थिंक समझ गए होंगे। इस तरह से हमें एंट्री पास करनी होगी जब हम सर्विस खरीदते हैं, ठीक है। और सर्विस जब बेचते हैं तब कैसे एंट्री पास होती है वो तो हम कैश स्टडी फोर में देख चुके हैं जब हमने सर्विस ऑर्गेनाइजेशन विद GST देखा था, ठीक है। तो अभी तक हमने लगभग tally में जो भी सारी चीज़ें थी वो कवर कर ली हैं, ठीक है। GST से लेकर के अकाउंटिंग, इन्वेंट्री सेपरेटली सब समझ लिया है, ठीक है। सर्विस ऑर्गेनाइजेशन विद GST, उसमें यूज होने वाले जितने भी फीचर है वो भी हमने सब समझ लिए हैं। और अभी हमारा केवल लास्ट में एक बचा है पेरोल, ठीक है, सिर्फ पेरोल बचा है। कॉस्ट सेंटर वगैरह के बारे में भी हमने अच्छे से समझ लिया है क्या होता है पिछले वीडियोस में। चलिए, तो फिलहाल तो ये एंट्री हमने एक्सेप्ट कर ली और ये एंट्री हो गई है। लेकिन यहाँ पर आपको हम एक बात बताते हैं, देखिए आगे जितने भी क्वेश्चन है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू है, यहाँ पर देखिए क्या हुआ है, यहाँ पर जो आपका गुड्स है वो ट्रांसफ़र किया गया है, ठीक है, एक गोडाउन से दूसरे गोडाउन में ट्रांसफ़र हुआ है माल। तो ये एंट्री तो करना आपको अच्छे से आता है। और इसी तरह से हम नीचे यहाँ पर चले जाएं तो आगे अब जितने भी मंथ हैं यहाँ पर नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, ठीक है, मार्च तक, वो सभी मंथ में सारी एंट्रियाँ रिपीट हुई हैं, ठीक है। अभी तक हमने जो पढ़ा है जुलाई, अगस्त और सितंबर में, ठीक है। देखिए अभी तक कैश स्टडी फाइव में, ठीक है, कैश स्टडी फाइव में यानी manufacturing विद GST में हम जुलाई मंथ और अगस्त मंथ और सितंबर मंथ, तीन मंथ हमने पढ़े हैं और तीन ही मंथ में हमने वो सारी चीज़ें देख ली हैं जो आगे आने वाले मंथ्स में हैं, ठीक है। मतलब अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च तक जो भी आगे आने वाली चीज़ें हैं वो जुलाई, अगस्त और सितंबर तीन ही महीने में आ चुकी हैं। गोडाउन कैसे ट्रांसफ़र किया जाता है, उसके लिए क्या फीचर्स होते हैं, बिल ऑफ मटेरियल क्या होता है, manufacturing कैसे होती है, फिर उसे हम सेल कैसे करते हैं, सारी चीज़ें देख चुके हैं। तो इसलिए जो आगे आने वाले मंथ हैं वो सारी चीज़ें वही फिर से एक बार रिपीट हुई हैं। तो यहाँ पर हम एक एक करके सभी मंथ यानी सारी एंट्रियों को नहीं आपको बताने वाले, ठीक है। यहाँ पर सोल्यूशन भी दिया गया, देखिए, ठीक है, ये पीडीएफ आप इंटरनेट से डाउनलोड कर सकते हैं हमारी website U P S S S YouTube dot com से, आपको पता ही होगा। तो ये सभी क्वेश्चंस में सोल्यूशन भी दिया गया है। तो आपका एक काम है, आपको क्या करना है कि इन सभी क्वेश्चन को आपको कंटिन्यू रखना है, ठीक है। अब यहाँ पर वीडियो जो है manufacturing विद GST के आपको नहीं मिलेंगे, अब आगे हम पढ़ाएंगे पेरोल, ठीक है। अगले वीडियो से जो है हम पेरोल पढ़ाएंगे। तो आपका काम इतना है कि ये जितने भी मंथ हैं आगे के बच रहे हैं इन सभी को आपको अपने आप करना है। सोल्यूशन यहाँ पर दिया गया, कभी फंसते हैं तो सोल्यूशन देख सकते हैं, ठीक है, और अपने आप सारी चीज़ें करनी है। हमने यहाँ पर पूरा चेक कर लिया है, इसमें कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं है जो नया है, जो आपको नहीं आता हो, ठीक है। आपको सारी चीज़ें इसमें आती हैं, सारा कुछ रिपीट हुआ है। तो यहाँ पर टाइम ना वेस्ट करते हुए हम अगली वीडियो से जो है पेरोल स्टार्ट करेंगे। लेकिन हाँ, अगर आपको इस इस मंथ में यानी जो हम नहीं पढ़ा रहे इसमें अगर आपको कोई दिक्कत आती है इन क्वेश्चन में, हो सकता है कहीं पर टाइपिंग के दौरान कुछ अमाउंट गलत हो गया हो, ऐसा अगर कुछ इशू होता है या आपका ट्रायल बैलेंस गलत आता है तो आप कमेंट कर सकते हैं। तो आप जब कमेंट करेंगे तो इसी वीडियो में यानी लेक्चर नंबर 58 में ही आप कमेंट करेंगे और कमेंट इस तरह से करेंगे जैसे किसी भी, जैसे मान लेते हैं फरवरी में आपकी मिस्टेक हो गई, ठीक है, फरवरी में क्वेश्चन कोई गलत आ रहा है या ट्रायल बैलेंस गलत आ रहा है, तो आप अगर फरवरी में कहीं फंस रहे हैं तो आप फरवरी और साथ में उसके आगे क्वेश्चन नंबर डाल दें। जैसे मान लेते हैं फरवरी में क्वेश्चन नंबर किसी भी क्वेश्चन में फंस गए, ठीक है, तो उस मंथ का नाम और उस क्वेश्चन का नाम डाल करके आप कमेंट कर सकते हैं और हम जो है कोशिश करेंगे कि उसका वीडियो बना देंगे आपके लिए, ठीक है, सेपरेट वीडियो बना देंगे और उस वीडियो का जो लिंक है वो इसी यानी लेक्चर नंबर 58 के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इसके एंड स्क्रीन पर भी आपको मिल जाएगा, ठीक है, वो आप देख सकते हैं चेक करके। तो फिलहाल तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, फिर भी कोई दिक्कत आती है तो हमने आपको बता दिया है, आप कमेंट कर सकते हैं और जो कमेंट होंगे उनका रिप्लाई करेंगे और हो सकेगा तो उस पर एक वीडियो भी आपको बना देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे लास्ट में हम चलते हैं, बिल्कुल लास्ट में देखिए यहाँ पर ये आपका पूरा समाप्त हो गया। ये आपका है मार्च, ठीक है, ये आपका मार्च का ट्रायल बैलेंस है, देखना आता है, बैलेंस शीट है, यहाँ पर सारी रिपोर्ट्स दी गई हैं आपके पीडीएफ में, प्रॉफिट एंड लॉस दिया गया है, स्टॉक समरी दी गई है और यहाँ पर कॉस्ट कैटेगरी की समरी दी गई है। कॉस्ट कैटेगरी मतलब रेम्बर्समेंट, रेंट और सैलरी किसको कितनी दी गई, कैसे कैसे, वो सारा कुछ रिकॉर्ड दिया है। यहाँ पर कॉस्ट सेंटर समरी जो है, ये वाली रिपोर्ट चेक करने के लिए आपको गेटवे ऑफ tally में display statements of account, cost centre और कॉस्ट समरी में जाना है, तो यहाँ पर ये डिटेल आपको मिल जाएगी। और अगर किसी भी रिपोर्ट को प्रिंट करना है तो प्रिंट कैसे करते हैं ये भी हमने बता दिया है। सारी चीज़ें लगभग हम tally में कवर कर चुके हैं, ठीक है। जैसे मान लेते हैं कि ये बैलेंस शीट है और ये प्रिंट करना है, तो सिंपली आपको यहाँ पर ऊपर प्रिंट के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। जो भी चीज़ प्रिंट करनी है पहले आप सामने यहाँ पर खोल के रखिए, फिर यहाँ पर प्रिंट पर क्लिक कर दीजिए। एक्सपोर्ट करना है तो एक्सपोर्ट कर दीजिए, कोई भी रिपोर्ट हो, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर manufacturing with GST cash study five को यहाँ पर हम समाप्त करते हैं और अगले वीडियो से हम पेरोल कंटिन्यू करेंगे। पेरोल उसको एडवांस वर्जन तक सीखेंगे और अभी तक हम tally में लगभग सारी चीज़ें सीख चुके हैं, सिर्फ पेरोल बचा है बस, ठीक है। तो इस वीडियो में इतने रखते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.